हे हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग। thepoliticalmaster में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में class 11th के politicalscience का चैप्टर नंबर 4 विधानपालिका का Important question answer करने वाले हैं, जो कि Term 2 के लिहाज से बेहद ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहला क्वेश्चन है कि विधानपालिका से आप क्या समझते हैं। तो दोस्तों विधानपालिका क्या है, यानी सरकार के तीन प्रमुख अंग होते हैं, इसमें विधानपालिका, न्यायपालिका और कार्यपालिका होती है दोस्तों। और विधानपालिका इन तीनों अंगों में से सबसे महत्वपूर्ण अंग है। विधानपालिका का मुख्य कार्य है देश की परिस्थितियों के अनुसार आवश्यक कानूनों का निर्माण करना और विधानपालिका कार्यपालिका पर नियंत्रण करती है। दोस्तों विधानपालिका को आप एक प्रकार से दोस्तों संसद कह सकते हैं, ठीक है, यानी संसद जो कानून का निर्माण करने का कार्य करती है। चलिए प्रश्न नंबर 2, भारतीय संसद किन अंगों से मिलकर बनी है? तो भारतीय संसद किन अंगों से मिलकर बनती है? तो भारतीय संसद दोस्तों तीन अंगों से मिलकर बनती है, इसमें राष्ट्रपति, rajyasabha और loksabha शामिल हैं दोस्तों। जी हाँ, राष्ट्रपति, rajyasabha और loksabha. हमें संसद की आवश्यकता क्यों होती है? तो हमें संसद की आवश्यकता क्यों होती है दोस्तों? संसद की आवश्यकता में अगर हम बात करें दोस्तों तो सरकार के तीन अंगों में से संसद एक महत्वपूर्ण अंग है, यानी विधानपालिका जिसे आप कह सकते हैं। संसद राज्य की इच्छा को कानून के रूप में निर्मित करती है और कार्यपालिका और न्यायपालिका अपने कार्यों के लिए विधानमंडल पर निर्भर करती हैं। एक देश संसद के बिना अपना कोई काम भी ठीक एवं पूर्ण ढंग से नहीं कर सकता, यानी शासन व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए कानून का निर्माण करना होता है और उस कानून का निर्माण करने में संसद का ही सबसे महत्वपूर्ण योगदान होता, होता है। यानी आप कह सकते हैं दोस्तों संसद जो है का प्रमुख काम क्या है? कानून का निर्माण करना। तो चलिए देखते हैं दोस्तों संसद की हमें आवश्यकता क्यों होती है और किन वजह से हमें संसद की आवश्यकता है। सबसे पहला काम है संसद दोस्तों है कानून निर्माण कार्य, यानी संसद का काम क्या है? कानून का निर्माण करना। अब दोस्तों अगर हम बात करें तो संसद देश के लिए कानून का निर्माण करती है और संसद जो है जनता की इच्छा का प्रतिनिधित्व करती है और जनता की इच्छा संसद के कानूनों से प्रकट होती है। तो इस प्रकार से अगर देखा जाए तो संसद की हमें आवश्यकता है किसके लिए? कानून का निर्माण करने के लिए। नेक्स्ट हो सकता है कार्यपालिका पर नियंत्रण। तो संसद की हमें आवश्यकता होती है ताकि कार्यपालिका पर नियंत्रण किया जा सके। जैसे अगर हम बात करें दोस्तों तो लोकतंत्र राज्य में संसद जो है कार्यपालिका पर नियंत्रण रखती है।
और संसदीय सरकार में कार्यपालिका अपने समस्त कार्यों के लिए संसद के प्रति उत्तरदायी होती है, यानी जो भी कार्यपालिका करेगी वो संसद के प्रति उत्तरदायी होती है, इसलिए भी हमें कार्यपालिका पर नियंत्रण रखने के लिए संसद की आवश्यकता होती है। वित्त पर नियंत्रण यानी कंट्रोल ओवर फाइनेंस, यानी अगर हम बात करें तो बजट पास करना, ठीक है, टैक्स लगाना, टैक्सों में संशोधन करना, ये सब और करों को समाप्त करने, सारे काम कौन करती है? संसद करती है, इसलिए भी हमें संसद की आवश्यकता है। चौथा है न्यायिक कार्य करने के लिए। अगर हम बात करें दोस्तों न्यायिक कार्य यानी संसद जो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के उसके महाभियोग, उसके पद से उनको महाभियोग द्वारा हटा सकती है, इसलिए भी हमें संसद की आवश्यकता है। संविधान में संशोधन, जैसे आप सभी को पता है भाई कि 368 के द्वारा, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ द्वारा हमारे संविधान में संशोधन करने की जो शक्ति है वो संसद को प्राप्त है। तो संविधान में संसद को भी संशोधन करने का अधिकार दिया गया, इसलिए भी हमें हमें संसद की आवश्यकता है। नेक्स्ट दोस्तों चुनाव संबंधी कार्यों के लिए संसद चुनाव संबंधी कार्य भी कर, जैसे अगर हम एग्जाम्पल दें तो भारतवर्ष में दोस्तों राष्ट्रपति के चुनाव संसद के दोनों सदनों के चुने हुए सदस्यों द्वारा किया जाता है। ठीक इसी प्रकार से दोस्तों उपराष्ट्रपति के चुनाव संसद के दोनों सदन मिलकर भी करते हैं। विदेश नीति पर नियंत्रण, विदेश नीति के नियंत्रण की बात करें दोस्तों तो मंत्रिमंडल को अपनी विदेश नीति संसद से ही पास करवानी पड़ती है और जितने भी गणतंत्र गणतंत्रात्मक राज्य हैं और इनमें कोई भी युद्ध या संधि उस समय तक नहीं की जा सकती जब तक संसद की उस विषय में राय ना ले ली जाए, इसलिए हमें संसद की आवश्यकता है। तो हमें संसद की आवश्यकता क्यों है, ये भी Important Question है। क्वेश्चन नंबर फोर दोस्तों, भारत की संसद के दोनों सदन क्यों बनाए, यानी तो हमारी जो जो संसद है वो द्विसदनीय क्यों है, तो भारतीय संसद के दो सदन क्यों बनाए गए हैं? तो दोस्तों भारतीय संसद के दो सदन बनाए किस लिए गए, आप सभी को पता है कि <clears throat> भारतीय संसद क्या है, द्विसदनीय, यानी loksabha और rajyasabha. संसद के निम्न सदन को loksabha, इसे जनता का सदन भी कहा जाता है, और ऊपरी सदन को rajyasabha, इसे राज्यों का सदन भी कहा जाता है। और भारतीय संसद को द्विसदनीय बनाने में के अनेक कारण थे जो कि निम्नलिखित है। और हमें संसद के दो सदन की आवश्यकता क्यों हुई, इसके पीछे कई कारण दोस्तों। सबसे पहले हमारा जो सबसे बड़ा कारण है वह है दोस्तों द्विसदनीय परंपरा। द्विसदनीय परंपरा की अगर हम बात करें तो भारतीय संसद जो है दोस्तों वो द्विसदनीय बनाने के सबसे महत्वपूर्ण कारण यही था कि भारत में स्वतंत्रता से पहले भी केंद्रीय विधानमंडल जो था वो द्विसदनीय था और भारतीय नेताओं को दूसरे सदन की उपयोगिता का अनुभव था। दूसरा कारण है, दूसरा सदन पहले सदन की निरंकुशता को रोकता है। अब पहले सदन की निरंकुशता कैसे रोकता है दोस्तों? तो आप सभी को पता है कि दोस्तों शक्ति जो है, शक्ति यानी पावर, शक्ति मनुष्य को भ्रष्ट करती है और जहाँ अगर एक सदन होता है तो वह शीघ्र ही निरंकुश बन सकता है। अतः loksabha को निरंकुश बनने से रोकने के लिए rajyasabha की स्थापना की गई। इसलिए भी हमें दूसरे सदन की आवश्यकता है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, अगर मान लेते हैं कि loksabha में किसी एक पार्टी के बहुमत है, ठीक है, और उसके द्वारा सारे नियमों कानूनों का निर्माण किया जा रहा है, तो ऐसे में पार्टी कभी-कभी निरंकुश भी हो सकती है। तीसरा कारण है दूसरा सदन जो है अविचारपूर्ण। जी हाँ, अविचारपूर्ण जो है बिना विचार किए गए विषय और जल्दबाजी में अविचारपूर्ण तथा जल्दबाजी में पास किए गए कानूनों को रोकता है। कभी-कभी क्या होता है कि जो पहला सदन होता है वो जल्दबाजी में किसी विधेयक को पास कर देता है। ऐसे में उसमें बहुत सारी त्रुटियां, बहुत सारी गलतियां होती हैं और इन सभी गलतियों को कौन देखता है दोस्तों? rajyasabha यानी दूसरा सदन देखता है। चौथा कारण है दोस्तों बिलों को दोहराना, यानी जो पहले सदन द्वारा बिल पेश पास किया जाता है, दूसरा सदन पहले सदन द्वारा पास के बिलों को दोहराता है। सेम वही तरीका अपनाया जाता है जैसा पहले सदन द्वारा अपनाया जा चुका होता है। इससे जो बिलों में, बिल के अंदर जो त्रुटियां होती हैं, जो खामियां होती हैं, जो गलतियां होती हैं, वो दोस्तों पकड़ में आ जाती हैं। अगर गलती होगी तो उसे सुधार लिया जाएगा और बाद में एक अच्छा नियम बनाकर संसद में पास किया जाएगा और जनता के पास वो पहुंचेगा। पांचवा है दूसरा सदन पहले सदन के समय की बचत करता है और दूसरा सदन में विवादहीन तथा विरोधहीन बिलों को पेश किया जाता है और इन बिलों पर पूर्ण रूप से विचार करने के पश्चात जो है बिल को पहले सदन के पास भेज दिया जाता था और पहला सदन इन बिलों को शीघ्र ही पास कर देता है और इस प्रकार जो है दूसरा सदन पहले सदन के समय की भी बचत करता है। एक और कारण दूसरा हमारा कि दूसरा सदन जो है संघात्मक राज्य के लिए अनिवार्य है, क्योंकि हमारा भारत एक संघात्मक शासन प्रणाली को अपनाया गया है और संघात्मक शासन प्रणाली में दूसरे सदन का होना अनिवार्य है दोस्तों, ताकि संघ की इकाइयों को दूसरे सदन में प्रतिनिधित्व दिया जा सके। rajyasabha जैसे आप सभी को पता है राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है और loksabha जनता का प्रतिनिधित्व करती है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि loksabha और rajyasabha में अंतर स्पष्ट करें और भारतीय संसद की रचना, उनकी शक्तियों तथा कार्यों का वर्णन करें। आप सभी को पता है loksabha rajyasabha में अंतर स्पष्ट हमने अपने पिछली वीडियो में किया दोस्तों, इसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ से आप कर सकते हैं। loksabha जैसे आप सभी को पता है दोस्तों, loksabha जनता का सदन है, राज और ये जनता का प्रतिनिधित्व करती है। rajyasabha ये राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। loksabha को निम्न सदन कहा जाता है जबकि rajyasabha को उच्च सदन कहा जाता है। loksabha का जो चुनाव होता है दोस्तों वो किसके माध्यम से? समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के माध्यम से। इसे एकल संक्रमण मत प्रणाली के माध्यम से होता है। इसका प्रत्यक्ष चुनाव होता है, इसका अप्रत्यक्ष चुनाव होता है। ठीक है दोस्तों, ये loksabha अस्थायी होती है, ये स्थायी होती है। इसका कार्यकाल loksabha का पाँच वर्ष होता है। इसका कार्यकाल दोस्तों अनियमित यानी असीमित होता है। इसके सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष होता है। इसके जो एक तिहाई सदस्य जो है दोस्तों दो वर्ष बाद जो है निलंबित हो दिया, कह सकते हैं कि आप पद पद त्याग देते हैं।
ये जो है दोस्तों loksabha में केवल जो है अगर हम बात करें, loksabha जो है दोस्तों ये जो है जनता का प्रतिनिधित्व करती है और साथ साथ जनता के महत्वपूर्ण भागों का निरूपण भी करती है। ये ऐसा नहीं करती, राज्यों करती है। तो इस प्रकार से अंतर हमने बखूबी तरीके से दोस्तों अपने वीडियो में समझा रखा, वहाँ से आप इसका उत्तर देख सकते हैं दोस्तों, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है। अगला है rajyasabha की रचना और शक्तियों का वर्णन कीजिए। ठीक, rajyasabha शक्तियाँ जो भी इसकी रचना है दोस्तों सारा उसका हमने वहाँ पर पूरी अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर रखा है। इसका लिंक जो है दोस्तों हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहाँ से इसको ज़रूर देखें और इस उत्तर को भी आप देख सकते हैं। जैसे अभी आपको बता दें चलिए थोड़ा सा, जैसे rajyasabha की जो अधिक संख्या दोस्तों 250 हो सकती है, अधिकतम संख्या 250 है, जिनमें से दो सौ अड़तीस टू थर्टी एट है वह सदस्य राज्यों का प्रतिनिधित्व करने वाले होते हैं। बारह सदस्य जो है, बारह सदस्यों का जो मनोनयन राष्ट्रपति करता है, जिन्हें कला, समाज और शिक्षा जगत में ख्याति प्राप्त हो चुकी हो। rajyasabha की रचना में संघ की इकाइयों को समान प्रतिनिधित्व देने का वह सिद्धांत जो अमेरिका की सीनेट की रचना में अपनाया गया है, भारत में नहीं अपनाया गया है। हमारे देश में विभिन्न राज्यों की जनसंख्या के आधार पर उनके द्वारा भेजे जाने वाले सदस्यों की संख्या संविधान द्वारा निश्चित की गई है और उसी के आधार पर दोस्तों हम rajyasabha के सदस्यों का चुनाव करते हैं। चुनाव की अगर हम बात करें दोस्तों, इसका चुनाव कैसे होता है, तो rajyasabha का जो चुनाव होता है दोस्तों वो अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? एकल संक्रमणीय मत के द्वारा किया जाता है। अवधि हमने आपको पहले बता दिया, सदस्य बनने के लिए वह भारत का नागरिक होना चाहिए, वह तीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो और वह संसद द्वारा निश्चित अन्य योग्यताएं रखता हो। बाकी और सारी चीज़ें दोस्तों हमने वीडियो में बता रखी, वहाँ से आप जाकर उसे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, loksabha के अध्यक्ष की शक्तियों तथा स्थिति की विवेचना कीजिए। इसका भी उत्तर दोस्तों वहाँ पर है, आप वीडियो में देख सकते हैं। प्रश्न नंबर आठ, सामान्य समितियों से आप क्या समझते हैं? तो सामान्य समितियाँ क्या होती है दोस्तों? सामान्य समिति वे समिति समितियाँ हैं जो सदन के संगठन और शक्तियों से संबंधित होती हैं। इनमें कार्य संबंधी समिति, सलाहकार समिति, नियम समिति, विशेषाधिकार समिति, याचिका समिति आदि शामिल होती है। इसी प्रकार से दोस्तों एक तदर्थ समिति होती है। तदर्थ समिति का मतलब होता है कि वे ये वो समिति है जिसकी स्थापना कुछ विशेष विषय के लिए किया जाता है और जैसे ही वो विषय समाप्त हो जाता है ये समिति भी समाप्त हो जाती है। दोस्तों राष्ट्रपति संसद का एक आवश्यक अंग है। तो जी हाँ, राष्ट्रपति जो है संसद के एक आवश्यक अंग है। जैसे भारतीय संविधान द्वारा संघ की समस्त जो विधायिका शक्ति हैं वो संसद को प्रदान की गई हैं और संविधान के अनुच्छेद 79 के अनुसार संसद का निर्माण राष्ट्रपति, rajyasabha और loksabha से मिलकर होता है।
इंग्लैंड के सम्राट की तरह संसद का राष्ट्रपति जो हमारा अटूट अंग होता है दोस्तों, और इसके पास कई शक्तियाँ हैं, जैसे राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों का अधिवेशन बुला सकता है, इसके अलावा अधिवेशन का समय बढ़ा सकता है अथवा घटा भी सकता है, और loksabha को विघटित भी कर सकता है राष्ट्रपति। इसके अलावा संसद के दोनों सदनों द्वारा पास किया गया कोई भी विधेयक तब तक कानून नहीं बन सकता जब तक कि इस पर राष्ट्रपति के हस्ताक्षर न हो जाए। उसे संसद के दोनों सदनों को अलग-अलग या संयुक्त रूप से संबोधित करने का अधिकार भी प्राप्त है किसको? राष्ट्रपति को। इसके साथ वह संसद द्वारा पास किए गए किसी भी विधेयक को पुनः विचार के लिए वापस भेज सकता है। और जब संसद का अधिवेशन ना चल रहा हो और परिस्थितियां इस बात को बाध्य करती हों तो राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने का भी अधिकार है। अध्यादेश जारी करने के जो अधिकार दोस्तों आर्टिकल वन टू थ्री अनुच्छेद एक सौ तेईस के तहत दिया गया राष्ट्रपति को। इसी प्रकार से दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है कि प्रश्न काल क्या होता है, शून्य काल से आप क्या समझते हैं, सभी का उत्तर दोस्तों वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन वहाँ दे रखा, वहाँ से आप उसे दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन, संसद के सदस्यों के विशेष अधिकार का, का वर्णन करें, ये भी Important Question दोस्तों। ठीक है, तो विशेष अधिकार यह है संसद के दोस्तों सदस्यों का विशेष अधिकार है। इसके साथ साथ दोस्तों क्वेश्चन ये भी पूछा गया कि संसद की सर्वोच्चता पर दो प्रतिबंध बताइए। तो संसद की जो सर्वोच्चता है दोस्तों वो भी इस पर प्रतिबंध लगाया गया है, यानी देश का संविधान लिखित है जो यानी जो संसद की शक्तियों को सीमित करता है। संसद मौलिक अधिकारों को उल्लंघन करने वाला कोई कानून बना नहीं सकती है। नेक्स्ट, ध्यान आकर्षण प्रस्ताव क्या होता है? यदि सदन का कोई सदस्य सदन का ध्यान किसी महत्वपूर्ण घटना या लोक महत्व विषय को आकर्षित करना चाहता हो तो ध्यान आकर्षण प्रस्ताव पेश कर सकता है। ऐसा प्रस्ताव मंत्रियों का ध्यान आकर्षित करने के लिए प्रस्तुत किया जाता है। किन परिस्थितियों में संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है? संसद के दोनों सदनों की विवादों को हल करने के लिए संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है। इसके साथ ही संसद का संयुक्त अधिवेशन तब बुलाया जाता है जब किसी बिल को संसद का एक सदन पास कर दे तो दूसरा उसे अस्वीकार कर दे, और लोक महत्व के विषय को लेकर भी संयुक्त अधिवेशन बुलाने के अधिकार राष्ट्रपति को है। और संयुक्त अधिवेशन की जो अध्यक्षता करता है दोस्तों loksabha का अध्यक्ष करता है। rajyasabha की दो विशेषताओं को वर्णन करें। rajyasabha दोस्तों राज्य सूची के किसी विषय को राष्ट्रीय महत्व का घोषित करके संसद को इस पर कानून बनाने का अधिकार दे सकती है। इसके साथ बयालीसवें संशोधन में यह व्यवस्था की गई है कि rajyasabha अनुच्छेद दो सौ उनचास के अंतर्गत प्रस्ताव पास करके अखिल भारतीय न्यायिक सेवाओं को स्थापित करने का अधिकार केंद्र सरकार को दे सकती है। ये भी राज्य सरकार के विशेष है, यानी शक्तियाँ हैं।
क्या rajyasabha एक गौण सदन है? जी हाँ, क्या rajyasabha एक गौण सदन है? तो हाँ, rajyasabha एक गौण सदन है। क्यों? rajyasabha को धन संबंधी कोई शक्ति प्राप्त नहीं है, यानी धन विधेयक केवल loksabha में पेश किया जाता है। rajyasabha सरकार को अपदस्थ नहीं कर सकती है और संसद की संयुक्त बैठक में निर्णय loksabha की इच्छा अनुसार ही होते हैं। इसके साथ ही rajyasabha में उन राजनीतिज्ञों को सदस्य बनाया जाता है जिनका अधिकांश जनाधार नहीं होता है। rajyasabha के सदस्यों की अवधि कितनी है? तो दोस्तों rajyasabha के जो सदस्यों की अवधि छः वर्ष होती है और rajyasabha जो है अनियमित होती है दोस्तों। rajyasabha के कितने सदस्य प्रति दो वर्ष बाद सेवानिवृत्त होते हैं? तो एक तिहाई होते हैं दोस्तों। rajyasabha की अध्यक्षता कौन करता है? तो उपराष्ट्रपति करता है। rajyasabha धन बिल को कितने समय तक रोक सकती है? चौदह दिन तक रोक सकती है। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो loksabha अध्यक्ष करता है। loksabha सबसे अधिक सदस्य किस राज्य से आते हैं? उत्तर प्रदेश से आते हैं। rajyasabha के भी उत्तर प्रदेश से आते हैं। सरकारी और गैर सरकारी विधेयक में क्या अंतर होता है? और अगला प्रश्न दोस्तों, कोई भी धन भी धन बिल है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? स्पीकर ने, loksabha का जो अध्यक्ष होता है। rajyasabha में बारह सदस्यों को कौन मनोनीत करता है? तो राष्ट्रपति करता है। loksabha में और rajyasabha के सदस्य बनने की योग्यताएं क्या होती हैं, इन सभी बारे में दोस्तों वीडियो में चर्चा कर दी गई है। वो भारत का नागरिक होना चाहिए। loksabha के लिए दोस्तों तीस वर्ष और loksabha के लिए पच्चीस वर्ष माफ़ कीजिएगा, और rajyasabha के लिए तीस वर्ष की आयु और राष्ट्रपति के लिए पैंतीस वर्ष की आयु चाहिए। अविश्वास प्रस्ताव क्या होता है? संसद के दोनों सदनों के दो अधिवेशन के बीच कम से कम या अधिक से अधिक कितना अंतर होना चाहिए? संसद के दो सदनों के अधिवेशन के बीच छः महीने से अधिक का समय नहीं होना चाहिए, यानी एक साल में दो बैठक अनिवार्य होनी चाहिए। भारत के कुल कितने राज्यों में द्विसदनीय विधायिका है? तो दोस्तों आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि भारत के कुल कितने राज्यों में वर्तमान में द्विसदनीय विधायिका है। ठीक है, कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर जरूर दे दोस्तों। ये है दोस्तों Chapter 4 यानी veedhanpalika के Most Important Question answer। इसके संबंधित दोस्तों इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी आपका क्वेश्चन हो, प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।